नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको यहाँ पर यह जानकारी देंगे कि आप प्राणायाम के द्वारा गर्मी से राहत कैसे पा सकते हैं। दोस्तों, गर्मी के मौसम में लोग तरह-तरह के उपाय करते हैं गर्मी से राहत पाने के लिए, लेकिन आपको जानकर आश्चर्य होगा कि गर्मी से राहत पाने के लिए इसका तरीका हमारे शरीर के अंदर ही मौजूद है। जी हाँ दोस्तों, प्राणायाम के द्वारा आप गर्मी से राहत पा सकते हैं। आप अपने शरीर को ठंडा कर सकते हैं। व्यायाम शरीर में रक्त संचार की गति को बढ़ा देता है, जिससे शरीर का तापमान बढ़ जाता है। इसके विपरीत यदि शीतली प्राणायाम किया जाए तो शरीर के तापमान को कम कर देता है, साथ ही एसिडिटी को भी घटाता है, कब्ज को समाप्त करता है। दोस्तों, इससे गर्मी से होने वाली बेचैनी भी कम होती है। सामान्यतया इसे अंतः कुंभक के साथ ही किया जाता है, लेकिन यहाँ बिना कुंभक के करने की विधि दी जा रही है। इसको कैसे करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम बता दें कुंभक क्या होता है। कुंभक में आप क्या करते हैं कि आप सांस रोक कर रखते हैं। कोई भी प्राणायाम में जब ऐसा सांस की क्रिया की जाती है तो अगर आप अंदर ही सांस रोके रहते हैं थोड़ी देर तक तो उसको अंतः कुंभक कहते हैं, और अगर आप बाहर सांस निकाल कर रुके रहते हैं तो इसको बहिर्कुंभक कहते हैं। तो दोस्तों, शीतली प्राणायाम करने के लिए आप सुखासन में बैठ जाएं या पद्मासन में बैठ जाएं और जीभ को बाहर निकालें, जिस प्रकार से इमेज में आपको दिखाई दे रहा होगा, और जीभ को गोल गोल घुमाने का प्रयास करें। इस दौरान मुंह से गहरी श्वास भरें और मुंह बंद रखते हुए नाक से श्वास निकाल दें। दोस्तों, इसमें क्या करना है, आपकी जब टंग ऐसे गोल गोल घूमी हो तो आपको मुंह से श्वास लेना है, नाक से नहीं लेना है। उसके बाद आपको श्वास को नाक से निकालना है। इसको यदि आप 10 से 15 बार करते हैं तो आपके शरीर में यदि गर्मी है तो गर्मी शांत हो जाती है दोस्तों। और यदि आपको कफ या कब्ज की शिकायत है तो अब इस प्राणायाम को उस समय नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों, इस प्रकार आप गर्मी से राहत पा सकते हैं शीतली प्राणायाम के द्वारा बड़े ही आसानी से और बिना कुछ किए हुए। तो दोस्तों, जानकारी कैसी लगी आपको, आप नीचे कमेंट में लिखकर हमको बताना ना भूलें। साथ ही इस वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर करें। दोस्तों, सब्सक्राइब बटन नीचे दिया हुआ है, वहां पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगले एपिसोड में आपसे फिर मुलाकात होगी। धन्यवाद।